हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है Abdul और आप देख रहे हैं talk with Abdul YouTube channel. आज की वीडियो थोड़ी अलग रहने वाली है और जैसा कि आपने टाइटल देखा, आपके कुछ यहाँ पे इंग्लिश बोलने में जो प्रॉब्लम्स है उसका हम यहाँ पे सॉल्यूशन देने वाले हैं, वो भी प्रैक्टिकली मैं आपको करके बताऊंगा, Practical Solutions भी देने वाला हूँ। और इससे पहले ऑलरेडी ये वीडियो बना चुका हूँ इंग्लिश के ऊपर, जहाँ पे आपने बहुत सारे कमेंट्स लिखे थे आपको क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती है, तो वही कॉमन प्रॉब्लम्स जो सबको आती है उसको मैंने पिकअप किया हुआ है। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हो अगर आपको इस टाइप की videos, job updates and career guidance related videos चाहिए। इसी के साथ हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक जरूर से कर देना और शेयर का बटन प्रेस करके अपने दोस्तों को शेयर कर दो, जहां पे भी कॉलेज ग्रुप है, व्हाट्सएप के ग्रुप्स है, जहां पे भी आप कर सकते हो कर दो, क्योंकि ये वीडियो हर किसी को काम लग सकती है। ना यहाँ पे हमने कॉमन प्रॉब्लम्स लिए हुए हैं। सबसे पहला है problem in speaking English confidently, दूसरा है वोकैबुलरी, तीसरा है Sentence Formation. तो सबसे पहला प्रॉब्लम है स्पीकिंग इंग्लिश कॉन्फिडेंटली। देखिए, ये जो कॉन्फिडेंस का जो प्रॉब्लम है ना, आप इंग्लिश नहीं बोल पाते हो, बहुत सारे लोग हैं ये प्रॉब्लम आ रही है, या फिर ऐसा कहे कि आप जब बोलने जाते हो तो थोड़ा अटक जाते हो, तो ये सारे यहाँ पे लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की वजह से है। और इसका एक सीधा एंड सिंपल सॉल्यूशन है प्रैक्टिस। ना आप बोलोगे ये सॉल्यूशन आपको पता है, लेकिन इसके पीछे शायद मैं रिलेट कर पाऊं आपके साथ। बचपन में जब आपने पहली बार साइकिल सीखी थी, जिसने भी आपको सिखाई थी, तो जब आपने सीख ली तो उसको आपने साइकिल को रख दिया और बात खत्म हो गई? नहीं ना, आपने साइकिल को चलाई, जैसे जैसे आपका रोड एक्सपीरियंस बढ़ता गया वैसे ही आपका साइकिल चलाने का भी कॉन्फिडेंस बढ़ता गया। क्योंकि शुरुआत में बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं, कोई आ जाएगा, टक्कर लग जाएगी, लेकिन बाद में ये प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि हम जानते हैं कि हमें वो प्रॉब्लम को किस तरह से टैकल करना है। तो वो डर कैसे हटा? जब आपने बहुत ज्यादा प्रैक्टिस की। तो प्रैक्टिस की तभी, मान लीजिए साइकिल अगर रहने दी होती सीख के तो ऐसा कॉन्फिडेंस आता साइकिल चलाने में? नहीं आता। जब भी आप चलाने बैठते तब आपको यहाँ पे वापस से डर लगता कि कहीं मेरा एक्सीडेंट हो जाएगा। तो ना यही प्रॉब्लम इंग्लिश के साथ है। आपने यहाँ पे इंग्लिश सीख तो ली है लेकिन उसकी प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, और इसको जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आपका कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। ना प्रैक्टिस कहां से करें, तो इसका मैं फ्री सॉल्यूशन देने वाला हूं। कोई कोर्स आपको करना नहीं है, आपको सिंपल प्ले स्टोर पे जाना है और duolingo सर्च करना है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक आपको दे दूंगा, एप्पल स्टोर पे भी अवेलेबल है और गूगल प्ले स्टोर पे भी अवेलेबल है। आप यहाँ पे डाउनलोड करके आप इसको ओपन कर सकते हो, बिल्कुल फ्री है। और इसकी खास बात यह कि एडवर्टाइजमेंट भी आपको डिस्टर्ब नहीं करेगी। जिनके मन में डाउट है कि चाइनीज ऐप है, तो चाइनीज ऐप नहीं है, ये मैं आपको क्लियर कर दूं। और यहां पे जैसे ही आप ऐप ओपन करते हो तो आपको यहां पे ऑप्शन दिखेगा इंग्लिश सीखे हिंदी से। बेसिक हिंदी आपको आती है तो आप ये ऑप्शन से लेकर के आगे बढ़ सकते हो, जहां पे आपको पूछा जाएगा आपका यहाँ पे टारगेट क्या है, तो जॉब वाला सिलेक्ट करना, क्योंकि आप में से ज्यादातर लोग जॉब के लिए यहाँ पे कर रहे हो, तो जॉब वाला सिलेक्ट करना। और उसके बाद जैसे ही आगे बढ़ते हो तो दो ऑप्शन अगेन होंगे, बिगिनर का होगा और थोड़ी बहुत इंग्लिश पहले से आती है, ऑब्वियस बात है थोड़ी बहुत तो आती है, ए बी सी डी तो सीखना नहीं है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, थोड़ी बहुत आती है वो वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके आगे बढ़ जाना। नाउ यहाँ पे आपकी थोड़ी एक टेस्ट होगी जहाँ पे चेक किया जाएगा आपको कितनी बेसिक आपने लिखा है आती है, तो ये चेक करेगा, अलग अलग वे में चेक करेगा। सो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस होंगे, आपको उसका आंसर देना है। नाउ ये जो आपका पहला प्रॉब्लम है कॉन्फिडेंटली स्पीकिंग का, ये आपका सोल्यूशन प्रैक्टिस से दूर होगा। नाउ मैं ऐप क्यों बता रहा हूं आपको प्रैक्टिस करने के लिए, बिकॉज हमारे एनवायरनमेंट में हम आसपास के लोगों के साथ इंग्लिश में बात नहीं कर सकते। उसका अच्छा रीजन आप ऑलरेडी जानते हो, बात करने जाते हैं तब क्या होता है। सो, हमें कोई यहाँ पे साथ में बोलने वाला चाहिए और यहाँ पे बोलने के लिए आपको यह ऐप मिल जाएगा। ये ऐप में सिर्फ आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको मैं बताऊं तो सेंटेंस दिया जाएगा, उसके साथ ऑडियो होगी, आपको यहाँ पे बोल के वो सेंटेंस रिपीट करना होगा। ये वाला एक चीज़ है जिससे आपकी स्पीकिंग एबिलिटी बढ़ेगी। चलिए एक एग्जांपल देख लेते हैं, सीधा एग्जांपल बताऊंगा तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। देखिए सबसे पहले तो जैसे ही आप यहाँ पे इस ऐप में बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस आपको आएंगे। अगर आप यहाँ पे देखो, ये एक एग्जाम्पल है, एक सेंटेंस दिया हुआ है और इस सेंटेंस में आपको यहाँ पे लिखा हुआ है, ऑडियो का एक सिंबल है, we will be playing cricket tomorrow, और नीचे रिकॉर्डिंग का एक बड़ा आइकन है। आपको करना क्या है यहाँ पे, ये सेंटेंस को एक बार अच्छे से बड़े से सुन लेना है। चलिए सुन लेते हैं। तो हमने यहाँ पे ये सेंटेंस को सुन लिया।
We will be playing cricket tomorrow.
Now अब क्या करना है, अब आपको ये सेंटेंस को रिपीट करना है रिकॉर्डिंग का सिंबल प्रेस करके। तो जैसे आप यहाँ पे किस तरह से वर्ड बाय वर्ड बोलिए, we will be playing cricket tomorrow. तो जैसे ही आप बोलोगे ना, तो देख रहे हो आप सेंटेंस यहाँ पे ब्लू होते जा रहे थे जब भी मैंने बोला, वापस से जाकर देख लो। तो ये चीज क्या है, ये आपके वर्ड्स भी वेरीफाई करता है, आपके प्रोनाउंसिएशन सही तरीके से निकल रही है या नहीं, ये भी निकल, ये भी चेक हो जाता है आपका, ठीक है। तो आप पहले सुनिए और बाद में इस चीज को रिपीट कीजिए, तो आपका बोलने में कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा। जितने ज्यादा इस टाइप के सेंटेंस की प्रैक्टिस करोगे उतना आपका बोलना यहाँ पे बढ़ जाएगा। एक और सेंटेंस यहाँ पे देख लेते हैं, थोड़ा अलग तरीके का, ठीक है। यहाँ पे हर एक सेम ऑप्शन नहीं मिलेगा, यहाँ पे एक और ऑप्शन यहाँ पे आपको मैं बताऊं। देखो ये सेंटेंस थोड़ा अलग है, क्या लिखा हुआ है sentence, she is sending a gift to her mother. तो यहाँ पे सबसे पहले हमें सुन लेना है कि क्या यहाँ पे बोल रहे हैं, तो चलिए अभी सुनते हैं पूरा।
She is sending a gift to her mother.
तो जैसा कि आपने यहाँ पे देखा, पूरा यहाँ पे सेंटेंस आपने सुन लिया। अब इसको आप हिंदी में यहाँ पे ट्रांसलेट करोगे, ठीक है। नीचे से एक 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 जो यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है इसको यहाँ पे हम पिकअप करके यहाँ पे पुट करेंगे, ठीक है। तो इसका यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे क्या बनेगा, वह अपनी माँ को उपहार भेज रही है। हमने यहाँ पे इसका हिंदी ट्रांसलेशन किया, ये भी जरूरी है आप इसका मतलब प्रॉपर हिंदी वे में समझ पा रहे हो या नहीं, ठीक है। सो ये एक और एग्जाम्पल था। ऐसे बहुत सारे अलग-अलग तरीकों से यहाँ पे आपको इंग्लिश यहाँ पे सीखने को मिलेगा। देखो यार, रियल लाइफ सिनेरियो पे क्या होता है पता है हमें, इंग्लिश में ऐसा नहीं होता है कि हर बार सामने वाला हमें सिचुएशन जो है उसको इंग्लिश में ही बतानी है। कई बार हमें यहाँ पे इंग्लिश में जो बोला गया उसका मतलब किसी को समझाना होता है। कई बार हमें खुद यहाँ पे किसी का ट्रांसलेशन किसी और की तरफ से ट्रांसलेट करना पड़ता है। हम यहाँ पे जनरली इंडियन फैमिलीज में ऐसा होता है, अगर आप यहाँ पे ग्रेजुएट हो तो आपको ये चीज़ आएगी, सो ये चीज़ भी करनी पड़ती है। तो सिनारियोज हर बार अलग-अलग होते हैं, तो हर एक टाइप के सिनारियोज यहाँ पे लिए हुए हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है, ये चीज़ मुझे पसंद आती है। और आफ्टर ऑल ये सारी चीज़ें फ्री आपको मिल रही है, तो नुकसान आपका कुछ भी नहीं है। डेली आप पंद्रह बीस मिनट दे दोगे तो आपका काम अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। पंद्रह बीस मिनट आपको सेलेक्ट करनी है तो आपकी इंग्लिश थोड़े टाइम में इंप्रूव होना शुरू हो जाएगी। तो ये आपका सबसे पहला प्रॉब्लम का सॉल्यूशन था, जो कि हमने कहा स्पीकिंग इंग्लिश कॉन्फिडेंटली। तो ये आप दो लेसन करोगे तो आपका इंग्लिश बहुत अच्छा हो जाएगा। Second problem vocabulary. Vocabulary यहाँ पे ये प्रॉब्लम भी बहुत कॉमन है, बोलते बोलते वर्ड्स नहीं आते, मतलब आप कुछ बोल रहे हो, कोई चीज यहाँ पे क्या है वो आपके दिमाग में नहीं आ रहा है, या फिर कोई एक्सप्रेशन या फिर कोई सिचुएशन के हिसाब से वर्ड वो आपके दिमाग में नहीं आ रहा है, तो इसको हम वोकैबुलरी का प्रॉब्लम बोलते हैं, जो आपके दिमाग में वर्ड्स नहीं आते। ये प्रॉब्लम भी बहुत कॉमन है। सो, इसके लिए मेरे पास दो सॉल्यूशन है। हर एक आप किस टाइप के पर्सन हो उसके ऊपर ये चीज डिपेंड करती है। सबसे पहले आपको रीडिंग पसंद है या आपको विजुअल्स पसंद है? विजुअल्स मतलब कि वीडियो। अगर मैं आपको एक चीज पढ़ने के लिए कहूंगा तो आप रीडिंग यानी कि बुक में से पढ़ोगे या फिर आप उसके रिलेटेड वीडियो देखोगे। ज्यादातर वीडियो देखते हैं, लेकिन कुछ लोग बुक्स वाले भी होते हैं ना। बुक्स में भी अच्छा है, बुक्स में ज्यादा इंपैक्ट आता है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा वोकैबुलरी के लिए आप बुक्स रीड कीजिए। कौन सी बुक्स? तो नॉवेल्स वगैरह रीड नहीं करनी है, आप इस टाइप की बुक्स भी पढ़ सकते हो, या फिर मैं आपको कुछ सजेस्ट कर देता हूं जिससे आपको नॉलेज भी मिल जाएगा, आपकी ये इंग्लिश भी अच्छी हो जाएगी। सबसे पहले ये rich dad poor dad, zero to one, the power of positive thinking. फिर यहाँ पे मेरे पास ये भी बुक्स है, एलन मस्क की बायोग्राफी भी है, ये भी अच्छी बुक है, तो ये भी आप पढ़ सकते हो। ये कुछ बुक्स है जो बेस्ट है, आप जैसे पढ़ते हो तो बहुत सारा नॉलेज आपको मिलेगा। और ये मैं इसलिए पढ़ने को बोल रहा हूँ क्योंकि इसमें छोटी छोटी सिचुएशन या कुछ कहानी ऐसा कुछ बीच बीच में आता है। ये कहानी से आपको वो जो वर्ड जो आएंगे ना वो आपको याद रहेंगे। बेसिक इंग्लिश में लेना, हिंदी में मत लेना, ठीक है, फिर कोई मतलब नहीं। इंग्लिश में लेके इंग्लिश में ही आपको पढ़नी है। सो वो वर्ड्स आएंगे वो आपको याद रहेंगे क्योंकि आपने वो कहानी पढ़ी है। इस हिसाब से ये वोकैबुलरी आपकी जो दिमाग में बनती जाएगी, ठीक है। थोड़ा थोड़ा रोज पढ़ना है, पूरी बुक एक दिन में खत्म नहीं करनी है, और इसको मार्क करके रखना है। कहीं कहीं पे डिफिकल्ट वर्ड आता है लिख के रखो या मार्क करके रखो तो ये अच्छा रहेगा। आप अमेजॉन किंडल जहां भी जाओ आप परचेज करके ले सकते हो, कोई इश्यू नहीं है, लेकिन इससे आपकी एक वोकैबुलरी अच्छी होती है। दूसरा ऑप्शन जो वीडियो वाला बताया था उसमें आप इंग्लिश मूवीज देखिए, वो भी मैं आपको सजेस्ट कर देता हूँ। कोई यहाँ पे आपको बेकार सी मूवी नहीं देखनी है, आपको मैं सजेस्ट करता हूँ सोशल नेटवर्क देखिए, स्टीव जॉब्स देखिए, इस टाइप की जो मूवीज आती है वो बहुत अच्छी होती है, इंस्पायरिंग होती है। और इसमें जो भी सिचुएशन आती है सबटाइटल के साथ देखिए तो वो जो बोल रहे होंगे आपको पता है कि वो क्या बोलने की कोशिश कर रहा है, कहानी क्या है वो आप समझ जाओगे, लेकिन वो जो नीचे वर्ड्स आ रहे हैं ना वो आपके दिमाग में एज अ वोकैबुलरी आपकी बिल्ड होती जाएगी, सेंटेंस बनते जाएंगे। बेसिक इंग्लिश से शुरू करके धीरे-धीरे आपको शिफ्ट करना है फर्स्ट लेवल इंग्लिश से, ठीक है। जो डिफिकल्ट इंग्लिश जो होती है, मतलब फर्स्ट लेवल जिसको हम बोलते हैं, वहां पे जाना है, तो उसमें आपको और भी इंप्रूवमेंट आ सकती है। ये वोकेबलरी को सॉल्व करने का यही एक सॉल्यूशन है, ये बेस्ट है मेरे हिसाब से। न्यूज़पेपर वगैरह भी है, लेकिन यार मैं जानता हूँ आपका इंटरेस्ट नहीं आएगा। आगे बढ़ते हैं थर्ड एंड जो आपकी मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम अगेन है, Sentence Formation. हाँ, दिमाग में आता है लेकिन यहाँ पे मैं बोल नहीं पाता हूँ। दिमाग में तो सेंटेंस बन रहा है लेकिन उसको बोल नहीं पाता हूँ, या फिर सिचुएशन क्रिएट हो जाती है लेकिन उसको फॉर्म प्रॉपर वे में फॉर्मेशन नहीं कर पाता हूँ। सो, इसका सबसे बढ़िया सॉल्यूशन मुझे Duolingo app में लगा, क्योंकि ये आपको अगर मान लीजिए हिंदी में कोई वर्ड देता है, हिंदी में कोई सेंटेंस देता है, तो आपको उसको इंग्लिश में लिखना है, तो नीचे वर्ड्स के टुकड़े होंगे जिसको आप यहाँ पे वन बाय वन फॉर्म करोगे, ठीक है, और Sentence Formation यहाँ पे हो जाएगा। चलिए इसका एग्जांपल मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे किस तरह से आप ये चीज कर सकते हो। हो सकता है ये हिंदी में भी हो और कई बार क्या होता है ये इंग्लिश में भी हो, ठीक है। सो, यहाँ पे आपको बहुत सारे इसके ऑप्शंस मिल जाएंगे, इसमें से एक ऑप्शन मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, आपको ऑडियो दिया जा सकता है और उसको आपको यहाँ पे उसमें जो भी वर्ड्स कहे गए उसको आपको फॉर्म करना है, जो कि बहुत ईजी रहता है। इसमें और भी ऐसे ऑप्शंस मिलेंगे जहां पे हिंदी में सेंटेंस होगा और आपको अपनी मर्जी से उसको इंग्लिश में नीचे दिए गए वर्ड्स में से सिलेक्ट करके सेंटेंस फॉर्म करना है। ये एग्जाम्पल बहुत अच्छा है। ऑडियो सुनना है सबसे पहले, एक बड़ा जो ऑडियो है, फिर टर्टल का सिंबल है जो कि स्लोली आपको ऑडियो सुनाएगा। अब यहाँ पे आपको एक बार इसको सुन लेना है सबसे पहले, तो चलिए सुनते हैं।
Where is the parliament?
Okay, हमने यहाँ पे सुन लिया। बाद में इसको यहाँ पे सुनने के बाद आप इसको स्लो स्पीड पे भी सुन सकते हो और बाद में इसको हम प्लेस करते हैं तो where is the parliament. Okay, so इस तरह से आपका यहाँ पे Sentence Formation हो जाएगा। चीजें आपको अगर समझ में नहीं आती है तो वो भी समझ में आने लगेगी। हिंदी में जो वर्ड सेंटेंस दिया हुआ है उसको इंग्लिश में किस तरह से फॉर्म करना है ये भी आप सीख जाओगे। इस टाइप के भी ऑप्शंस आपको इसमें मिल जाएंगे। सो लेवल बाय लेवल जैसे ही आप आगे बढ़ते जाओगे ना तो इस, अ, ऐप में सेंटेंस भी हार्ड होते जाएंगे और आपको चीज़ें समझ में आने लगेगी। क्योंकि यार मैं आपको इसलिए ये चीज़ सजेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि ये चीज़ फ्री है और मेरे हिसाब से मुझे बहुत पसंद आई है। प्रीवियसली भी बता चुका हूँ, लेकिन आपने जो प्रॉब्लम्स बताए उसका भी सोल्यूशन इस ऐप में आपको मिल जाएगा, ये भी मैंने आपको बताया। वोकेबलरी का भी सोल्यूशन इस ऐप में मिल जाएगा, लेकिन जो आपको जो चीज़ चाहिए वो आपको शायद यहाँ पे हाई लेवल की होगी, क्योंकि हाई लेवल के वर्ड्स जैसे कि बुक है, बुक जैसा वर्ड आपके दिमाग में आ जाता है, लेकिन जो डिफिकल्ट वर्ड्स होते हैं वो नहीं आते हैं। तो उसके लिए आपको बुक्स पढ़नी होगी, बुक्स के अंदर जाना पड़ेगा। और जो मैंने दूसरा वीडियो वाला सॉल्यूशन दिया, तो जो भी मैंने आपको सॉल्यूशन दिए वो सारे के सारे प्रैक्टिकल है, आप उसको रियल लाइफ में लेके इंप्लीमेंट कर सकते हो, इंप्रूवमेंट आपको पक्का दिखेगा। एंड I hope आपको ये वीडियो बहुत काम लगी होगी, आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन भी मिली होगी इसके रिगार्डिंग। एंड अब आप डेली के दो लेसन कंप्लीट करके आप अपनी इंग्लिश को अच्छा कर लोगे।
तो बस यही मेरा मकसद था आपको बताना, एंड उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया है। दोस्तों को शेयर कर देना, पसंद आई तो लाइक कर देना, कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसा लगा, और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट जो भी वीडियो आएगा ना, आने वाले टाइम में बहुत सारी इंटरेस्टिंग वीडियोस आने वाली है जॉब अपडेट के साथ साथ ये भी चीजें हम ऐड कर रहे हैं, तो आपको बहुत पसंद आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।